नमस्ते दोस्तों, मैं हूं मौसमी। Mousumi's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूं आप लोग सभी ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूं। मैं आज एक नई रेसिपी लेकर चली आई हूं। मैं बनाऊंगी mini singara. ये singara बहुत टेस्टी बनती है, तो आशा करती हूँ आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगेगी। तो सबसे पहले डो लगा लेना है। तो यहाँ मैं एक कप मैदा ले लूँगी और दो चम्मच सूजी डाल दूँगी। सूजी डालने से बहुत क्रिस्पी बनती है। थोड़ा सा कलौंजी डाल दूँगी और थोड़ा सा अजवाइन हाथ में क्रश करके डाल दूँगी और स्वाद अनुसार नमक डालकर सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसके बाद तीन से चार चम्मच तेल डाल दूँगी। तो तेल अधिक ही डालना पड़ता है, इसका मोयन अधिक डालने से singara बहुत क्रिस्पी बनती है। तो मोयन को भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका सॉफ्ट डो बना लेंगे। तो देखिए मेरी डो बनकर तैयार है। अब इसे मैं दस मिनट के लिए ढक कर रख देंगे सेट होने के लिए। तो तब तक एक मसाला तैयार कर लेंगे। एक कढ़ाई को गर्म कर लेने के बाद इसमें मैं एक चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच पाँच फोड़न और एक सूखी लाल मिर्च को डालकर इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। इसके बाद इसे मैं ठंडा होने के लिए प्लेट में डालकर रख देंगे। तो ये जब ठंडा हो जाएगा तब इसे मैं मिक्सर ग्राइंडर में डालकर थोड़ा सा दरदरा सा पीस लेंगे। इसके बाद उसी कढ़ाई में मैं दो चम्मच तेल डाल दूँगी और तेल डालकर एक चम्मच साबुत जीरा डाल दूँगी। तो जीरा जब चटकने लगेगा तब मैं आलू को डाल दूँगी। आलू मैं उबाल कर रखी थी, तो आलू को मैश नहीं करना है, थोड़ा सा तोड़ लेना है आलू को। तो इस तरह से मैं आलू को तोड़कर इसमें डाल दूँगी। जो बड़े टुकड़े होंगे उसको तोड़ लेंगे। तो singara में जिस तरह से आलू को दिया जाता है उसी तरह से। इसके बाद इसमें मैं मसाला डाल दूँगी। एक चम्मच जीरा पाउडर, एक हाफ चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक और हाफ चम्मच आमचूर पाउडर और थोड़ा सा चीनी डाल देंगे। चीनी डालने से इसमें टेस्ट अच्छा आता है। और एक चम्मच मैं कसूरी मेथी को हाथ में क्रश करके डाल दूँगी। इसके बाद सबको अच्छी तरह से मिला दूँगी। तो जब मैं, मैं मसाला तैयार करके रखी थी, मैं एक चम्मच इसमें डाल दूँगी मसाले को। तो देखिए एक चम्मच मैं मसाला को डालकर सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो मेरी singara की जो फीलिंग है वो तैयार है। अब इसे मैं प्लेट में डालकर रख दूँगी ठंडा होने के लिए। इसके बाद मैं डो को देख लूँगी। तो डे, डो मेरी तैयार है। देखिए फिर से अच्छी तरह से मसल लेंगे और मसलने के बाद इससे मैं तीन बड़ी-बड़ी लोइयाँ निकाल लेंगे। तो एक लोइया को लेकर मैं हाथ में इस तरह से गोल बना लूँगी, पेड़े बना लूँगी। और पेड़े बना लेने के बाद इससे मैं एक रोटी बना लूँगी। बड़ी आकार की एक रोटी बना लेना है। तो थोड़ा सा सूखा मैदा डालकर इसे बेल लेना है। तो बड़ी सी एक रोटी बना लेना है। तो देखिए मेरी रोटी बनकर तैयार है। अब इसे मैं चाकू से काट लूँगी।
तो रोटी बनकर तैयार है। तो एक पतली सी रोटी बना लेना है। इसके बाद मैं चाकू से इस तरह से काट लूँगी दोनों तरफ से। इसके बाद फिर बीच से इसे काटना है। तो एक ही बार में मेरी आठ singara बनकर तैयार होगी। इसके बाद इसके बीच में आलू को डाल देंगे और थोड़ा थोड़ा आलू को डालकर तो देखिए इस तरह से मैं डाल दूँगी। इसके बाद मैं रोटी में चारों तरफ से पानी लगा दूँगी ताकि ये इसमें निकलेगा नहीं फिलिंग। तो ये इसको बंद कर देंगे। तो पानी लगा लेने से ये बहुत अच्छी तरह से बंद हो जाती है। तो देखिए एक singara बनकर तैयार है। अब एक और मैं बनाकर दिखा रही हूँ आप लोगों को। चारों तरफ से पानी लगाकर इसे इस तरह से बंद कर देंगे। तो दूसरी singara भी बनकर तैयार है। तो सबको इसी तरह से मैं बनाकर ले लूँगी। तो देखिए मैं सबको इस तरह से बनाकर रेडी करके ले लूँगी। इसके बाद कढ़ाई में तेल डाल दूँगी। तेल डालकर कढ़ाई तेल को गरम कर लेना है और एकदम लो फ्लेम में इसको तलना है। तो हाई फ्लेम में तलने से ये ऊपर से सिक जाएगी, अंदर से कच्ची रह जाएगी। इसीलिए एकदम लो फ्लेम में धीरे धीरे इसको सीखना है और उलट पलट कर दोनों तरफ से सीख लेना है। जब गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तो तब इसे मैं उतार लूँगी। तो देखिए दोनों तरफ से मैं धीरे धीरे पलट कर इसे दोनों तरफ से सेक लूँगी। तो देखिए एक बैच मेरी तैयार है singara. अब इसे मैं प्लेट में उतार लूँगी। तो उसी तरह से मैं दूसरी बैच भी सेक लूँगी और फ्लेम को एकदम लो में करके इसे सेकना है। तो बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनी है singara. तो देखिए दूसरी बैच भी इसे तेल में मैं डाल डालकर इसे तल लूँगी। तो दूसरी बैच भी तलकर रेडी हो गई है। अब इसे भी हम प्लेट में उतार लेंगे। तो मेरी mini singara बनकर तैयार है। अब शाम के वक्त आप लोग चाय के साथ या कॉफ़ी के साथ खाएं और सबको खिलाएं, सब एकदम खुश हो जाएंगे खाकर। तो आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, लाइक शेयर करें। मैं फिर एक नई रेसिपी लेकर आऊँगी आप लोगों के पास। तो तब तक के लिए चलती हूँ। Thank you.